दोस्तों, इस समय हमारी थल सेना, हमारी वायु सेना की तरह ही हमारी नौसेना को भी light utility helicopter, medium utility helicopter की ज़रूरत महसूस हो रही है और इन हेलीकॉप्टर की ज़रूरत को पूरा करने के लिए हमारी नौसेना की तरफ़ से एक Proposal भी निकाला गया है, जिसके तहत हमारी नौसेना 60 की संख्या में यूटिलिटी हेलीकॉप्टर को खरीदना चाहती है और इस डील की ज़रूरत को पूरा करने के लिए हमारे HAL की तरफ़ से हमारी नौसेना को एक स्वदेशी हेलीकॉप्टर ऑफ़र किया गया है। HAL की तरफ़ से हमारे एडवांस लाइट हेलीकॉप्टर यानी कि ध्रुव हेलीकॉप्टर के ही मैरीटाइम वर्जन को बनाने का फैसला लिया गया है। पहले भी इंडियन कोस्ट गार्ड के लिए हमारा HAL ध्रुव हेलीकॉप्टर के मैरीटाइम वर्जन को डेवलप कर चुका है, जिसका इस समय इस्तेमाल हमारी इंडियन कोस्ट गार्ड करती है। लेकिन अब से कुछ ही दिनों पहले इन हेलीकॉप्टर की कंट्रोल रोड में कुछ कमियाँ देखी गई थी, जिस कारण इन सभी हेलीकॉप्टरों को ग्राउंडेड कर दिया गया था। और कंट्रोल रोड किसी भी हेलीकॉप्टर में वो पार्ट होता है जिसकी मदद से हम हेलीकॉप्टर को लोकेशन देते हैं और हेलीकॉप्टर की स्पीड कम ज़्यादा करते हैं। तो सब कुछ कंट्रोल रोड की मदद से ही हो पाता है। लेकिन अब HAL इसी ध्रुव हेलीकॉप्टर के बेसिस पर एक मैरीटाइम हेलीकॉप्टर बना रहा है। इस हेलीकॉप्टर का नाम हेलीकॉप्टर यूटिलिटी मैरीटाइम होगा। साथ में HAL का तो ये भी कहना है कि हमको इस हेलीकॉप्टर को बनाने में ज़्यादा लंबा समय नहीं लगेगा और इस हेलीकॉप्टर की हम फ़र्स्ट फ़्लाइट 2024 के अंत तक करा देंगे। और ये हमारा नया हेलीकॉप्टर हमारे इंडियन कोस्ट गार्ड के हेलीकॉप्टर से थोड़ा अलग होगा, क्योंकि इस हेलीकॉप्टर का वज़न भी कम रखा जाएगा। साथ में इस हेलीकॉप्टर की वेट कैरिंग कैपेसिटी को बढ़ा दिया जाएगा। और इस समय जो हमारी Indian coast guard Dhruv helicopter का इस्तेमाल करती है, उस हेलीकॉप्टर के कंपैरिजन में हमारे नए यूटिलिटी हेलीकॉप्टर मैरीटाइम का वज़न ज़्यादा ले जा सकेगा। इस हेलीकॉप्टर की एक खास बात यह भी होने वाली है कि इस हेलीकॉप्टर के अंदर फोल्डेबल ब्लेड्स होंगे, जिसकी मदद से इस हेलीकॉप्टर को काफ़ी आसानी से एयरक्राफ्ट कैरियर पर भी तैनात किया जा सकेगा। और जिस समय ये हेलीकॉप्टर हमारी नौसेना में शामिल हो जाएगा, उस समय इस हेलीकॉप्टर की मदद से हम काफ़ी आसानी से पेट्रोलिंग कर सकेंगे। साथ में रिसर्च एंड रेस्क्यू जैसे मिशन को भी इसी हेलीकॉप्टर की मदद से अंजाम दे सकेंगे। और अब आप ही कमेंट कर कर बता सकते हैं कि क्या हमको हमारी नौसेना को स्वदेशी हेलीकॉप्टर ही बनाकर देना चाहिए, या फिर आपका ये मानना है कि हमको अमेरिका या फिर रशिया से इस तरीके के हेलीकॉप्टर को खरीदना चाहिए। इस बात का आंसर आप कमेंट बॉक्स में दे सकते हैं। Thanks for watching this video. Have a good day.